Hello guys, technical IND YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। गाइस आज के इस video per main आपको एक Room Heater बनाकर दिखाऊंगा। ये एक इंस्टेंट Room Heater होने वाला है। आप जैसे ही इस Room Heater को ऑन करेंगे तुरंत उसमें से हीट निकलना चालू हो जाएगा। और इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी बढ़िया है। मार्केट पर मिलने वाला Room Heater जैसा ही इसका डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छा है। आसानी से आप घर पर इसे बना सकते हो। तो वीडियो को एंड तक देखना और अच्छा लगे तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना। तो फिर चलिए इस Room Heater को बना लेते हैं।
तो यार गाइस, सबसे पहले आपको प्लाईवुड से कुछ इस तरीके से पीस कटिंग कर लेना है। यहाँ पर मैं 15 एम एम थिकनेस का प्लाईवुड यूज़ किया हूँ। तो टोटल तीन पीस कटिंग कर लेना है इस तरीके का। अब मैं आपको इसका मेजरमेंट दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इस पीस का जो लंबाई है ये 23 सेंटीमीटर है और चौड़ाई जो है 8 सेंटीमीटर। अब छोटे वाले पीस का जो लंबाई है वो 14 सेंटीमीटर और इसका चौड़ाई जो है 8 सेंटीमीटर। छोटा वाला पीस दोनों सेम रहेगा मेजरमेंट, खाली इसको राउंड कर देना है ऊपर से हल्का सा। अब इसे कुछ इस तरीके से इन दोनों को चिपकाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से इसके ऊपर रखने के बाद सीधा करके बिल्कुल सुपर ग्लू से यहाँ पर चिपका दे रहा हूँ मजबूती से। तो आपको भी चिपका देना है। अब दूसरे साइड का पीस जो है इस तरीके से रखना है और उसके बाद 90 डिग्री चेक करने के बाद अच्छे से यहाँ पर सुपर ग्लू से इसे भी चिपका देना है। तो कुछ इस तरीके से आपको एक फ्रेम तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा Room Heater का बॉडी बन चुका है। अब इसको हीट प्रूफ बनाने के लिए हमें ये Aluminium foil इस पर चिपकाना पड़ेगा। इस Aluminium foil को मैं बुक स्टोर से लिया हूँ दस रुपए का, जहाँ पर स्कूल का प्रोजेक्ट का सामान मिलता है वहाँ से लिया हूँ। इस Aluminium foil का एक साइड में ऑलरेडी ग्लू लगा हुआ है, ये लेमिनेशन Paper टाइप का है, तो मैं यहाँ पर इस तरीके से चिपका दे रहा हूँ, डायरेक्ट ग्लू मैं नहीं लगा रहा हूँ। आपके पास अगर नॉर्मल Aluminium foil है तो आप इसे फेविकॉल से भी यहाँ पर चिपका सकते हैं। आपको अगर इसी टाइप का Aluminium foil लेना है तो मैं Link डिस्क्रिप्शन पर दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप इजीली बाय कर सकते हैं। तो फाइनली इसे अच्छे से चिपकाने के बाद एक्स्ट्रा जो हमारा Aluminium foil है उसे काट कर हटा देना है और बढ़िया से यहाँ पर फिनिशिंग कर लेना है। अब यहाँ पर ये जो दो पीस हमने लगाया था फेविक्विक से, दोनों साइड का जो पीस है यहाँ पर, तो ये उतना अच्छे से मजबूती हमें नहीं लग रहा है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से मजबूती करने के लिए ये स्क्रू यहाँ पर लगाऊंगा। तो यहाँ पर फटाफट मैं दोनों साइड पे स्क्रू लगाकर अच्छे से इस पीस को टाइट कर देता हूँ। मैं यहाँ पर मशीन से स्क्रू को टाइट कर दे रहा हूँ, आप यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर से भी स्क्रू को अच्छे से यहाँ पर टाइट कर सकते हैं। तो दोनों साइड का स्क्रू लगाकर मैं इसे टाइट कर दिया हूँ। अब गाइज हमें लेना है इस तरीके से छोटा छोटा साइज़ का फ़ैन। अब फ़ैन को मैं यहाँ पर लगाऊंगा इस साइड पे एक, इस साइड पे एक। तो दोनों साइड पे फ़ैन लगाने के लिए हमें राउंड करके होल करना पड़ेगा। प्रॉपर होल करने के लिए यहाँ पर मैं होल सॉ बीट का यूज कर रहा हूँ, इससे बिल्कुल राउंड होल होगा। और गाइस अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से एक लाइक कर दो। और आपको कुछ पूछना है तो हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर हमारे Instagram पर भी मैसेज करके पूछ सकते हो। तो ये रहा हमारा Instagram आईडी, फॉलो कर लेना और मैसेज करना। तो इस तरीके से दोनों होल को कंप्लीट कर लिया हूँ। अब यहाँ पर फैन को लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं 12 वोल्ट का फ़ैन यूज़ कर रहा हूँ। तो इसका जो इस साइड का हिस्सा है यहाँ से हमारा एयर इस साइड से फेंकेगा तो अंदर में हमारा एयर जाना चाहिए। तो इस तरीके से आपको फ़ैन को लगाना पड़ेगा।
तो फटाफट इस वायर को इस होल से निकाल लेता हूँ और उसके बाद इस फैन को यहाँ पर स्क्रू के मदद से अच्छे से टाइट कर देता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी साइज़ का फ़ैन यहाँ पर लगाना है, आप दूसरे साइज़ का भी CPU fan यहाँ पर लगा सकते हैं, बस आपको फ़ैन के हिसाब से होल करना पड़ेगा। तो कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर टाइट कर दिया हूँ दोनों साइड का CPU fan को बढ़िया से। और उसके बाद इस वायर को यहाँ पर हमें अंदर से निकालना पड़ेगा इस जगह से। तो उसके लिए यहाँ पर मैं प्लाईवुड को होल कर दे रहा हूँ सेंटर से, बिल्कुल दोनों साइड पे आपको होल करना पड़ेगा। आपको यहाँ पर ज़्यादा बड़ा होल नहीं करना है, बस छोटा छोटा सा होल करना है सिर्फ वायर को नीचे साइड से निकालने के लिए। इसके बाद गाइस आपको इस तरीके से फाइबर स्लिप लेना है दो छोटे छोटे साइज का, और इस वायर में आपको फाइबर स्लिप को डाल देना है ताकि हीट की वजह से वायर ख़राब ना हो। और उसके बाद उस होल से इस वायर को नीचे के साइड निकाल लेना है। इसके बाद दूसरे साइड का वायर को भी आपको फाइबर स्लिप लगाकर होल से वायर को नीचे की तरफ निकाल लेना है। तो दोनों साइड का वायर जो है बढ़िया से पीछे साइड से मैं निकाल लिया हूँ। अब गाइज हमें मेन Heating element लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं ये Heating element लोकल मार्केट से परचेस किया हूँ। ये 400 वाट का एक Heating element है और ये हमें पचास रुपए का एक पीस मिला। तो अब इस Heating element को यहाँ पर मैं फिट करूंगा, लेकिन हमें इस तरीके से फिट करना है ताकि ये हीटिंग ट्यूब जब खराब हो जाएगा तो हम इसे आसानी से निकाल कर चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको लेना पड़ेगा एक साइकिल का स्पोक और उसके साथ जो ये जो नट आप देख रहे हैं इस तरीके से आपको एक नट लेना है। ये आपको साइकिल स्पोक के साथ ही मिलेगा एक पीस, और एक पीस दूसरा आपको अलग से लेना पड़ेगा। ये आपको साइकिल रिपेयरिंग शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। अब गाइस इस स्पोक में जो नट लगा हुआ है इस नट को छोड़कर थोड़ा सा दूरी पर यहाँ पर आपको कट करना होगा स्पोक को। तो फटाफट से मैं इसे काट लेता हूँ अच्छे से। तो कुछ इस तरीके से आपको ये वाला पीस को काट लेना है। अब इन दोनों पीस को हमें क्या करना होगा, वायर से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको छोटे छोटे साइज का दो वायर लेना है, थोड़ा हेवी गेज का। अब यहाँ पर इस नट को हमें खोलकर हटा देना है और ये जो साइकिल का स्पोक है इसमें आपको क्या करना है, इस वायर को यहाँ पर लपेट देना है अच्छे से। थ्रेड के ऊपर नहीं लपेटना है, थ्रेड को छोड़कर आपको साइड पे इस तरीके से अच्छे से टाइट करके वायर को बांध देना है बढ़िया से। और उसके बाद एक्स्ट्रा जो वायर यहाँ से निकला हुआ है इसे आपको क्या करना है, कटर के मदद से काट कर हटा देना है। तो कुछ इसी तरीके से वायर को बांध देना है। अब दूसरा वाला जो साइकिल स्पोक का नट है उसमें आपको इस तरीके से वायर को लपेट देना होगा और यहाँ पर सेम इसी तरीके से टाइट करके यहाँ पर भी आपको अच्छे से बांध देना है इस नट के साथ वायर को। अब दोनों जॉइंटों पे क्या करना होगा, आपको वायर को सोल्डरिंग कर देना है बढ़िया से यहाँ पर नट के साथ। तो यहाँ पर एक जो है यहाँ पर सोल्डरिंग मैं कर दिया हूँ। अब दूसरा वाला यहाँ पर सोल्डरिंग कर देता हूँ फटाफट से। एक वायर आपको डायरेक्ट स्पोक के साथ सोल्डरिंग करना है और एक वायर नट के साथ सोल्डरिंग करना है। एक चीज यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये वाला नट जो है आपको फ्री रखना है बिल्कुल। अब इन दोनों वायर को हमें कुछ इस जगह पर फिट करना पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पर इस नट को लगाने के लिए होल करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले ये Aluminium foil को यहाँ पर राउंड करके कट करना पड़ेगा। आप अगर Aluminium foil के ऊपर से ही नट को लगा देंगे तो यहाँ पर Aluminium foil के वजह से शॉक लग सकता है आपको। तो उसके लिए यहाँ पर इस Aluminium foil को थोड़ा सा राउंड करके काट कर हटा देना होगा कुछ इस तरीके से। और उसके बाद सेंटर से आपको प्लाईवुड के ऊपर होल करना पड़ेगा और उसके बाद इस नट को उस होल में लगाना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले इस वायर में आपको फाइबर स्लिप लगाना पड़ेगा, हीट की वजह से वायर खराब हो सकता है, इसके लिए आपको फाइबर स्लिप लगाकर इस होल से आपको नीचे से वायर को निकाल लेना है। और उसके बाद ये जो नट है इस होल में आपको अच्छे से टाइट करके यहाँ पर दबा कर लगा देना होगा। बढ़िया से लगाने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पर सुपर ग्लू लगाकर इस नट को यहाँ पर चिपका देना होगा बढ़िया से। अब सेम तरीके से दूसरे वाले वायर पे भी आपको फाइबर स्लिप लगाकर दूसरे साइड पे भी आपको इस तरीके से फिट कर देना होगा। तो यहाँ पर इस होल से वायर को नीचे साइड से निकाल लेना है और इस नट के साथ जो स्पोक लगा हुआ है उसे आपको लकड़ी के अंदर डालना है और उसके बाद बढ़िया से यहाँ पर चिपका देना है सुपर ग्लू से। नट को बिल्कुल फ्री रखना है एक साइड में। अब हमें इस पर Heating element लगाना है तो Heating element का जो पिन है उसको आपको नट के सेंटर में फंसा देना है और उसके बाद दूसरे साइड पे नट को ढीला करने के बाद Heating element का जो पिन है सेंटर वाला उसको आपको नट के सेंटर में रखने के बाद नट को जैसे ही हम टाइट करेंगे तो बढ़िया से यहाँ पर अच्छे से ये लॉक हो जाएगा और उसके बाद इस नट को आपको प्लायर से हल्का सा टाइट कर देना है। यहाँ पर गाइस ये जो जॉइंट है ये Aluminium foil के साथ बिल्कुल भी टच नहीं रखना है, नहीं तो आपको ये Aluminium foil से जो है आपको शॉक लग सकता है। तो ये Heating element काफी अच्छे से यहाँ पर फिट हो चुका है। अब इसका नीचे का जो वायर है इसका पूरा कनेक्शन करना होगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमें एक कवर लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं पीवीसी सीट से एक पीस कटिंग कर लिया हूँ और इसे हम यहाँ पर लगाएंगे और ये स्विच के लिए यहाँ पर दो कटिंग किया हूँ। तो इस तरीके का मैं ऑन ऑफ स्विच लगा दे रहा हूँ। यहाँ पर एक स्विच Heating element को ऑन ऑफ करने के लिए और एक स्विच मैं फैन के लिए लगा रहा हूँ। तो यहाँ पर एक रेड कलर का स्विच यूज कर रहा हूँ और एक ब्लैक कलर का यूज कर रहा हूँ ताकि देखने में अच्छा लगे। अब इस पीस को यहाँ पर अच्छे से सुपर ग्लू से मैं चिपका दे रहा हूँ। कुछ इस तरीके से आपको भी एक पीस यहाँ पर चिपका देना होगा इस तरीके से। अब कनेक्शन पर आते हैं। तो सबसे पहले जो फैन का जो दो वायर है इसको हम आपस में एक साथ कनेक्ट कर लेते हैं। दोनों रेड वायर को एक साथ जोड़ लेना है और ब्लैक वायर को एक साथ जोड़ लेना है। अब इसमें हमें 12 वोल्ट देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं एक 12 वोल्ट एडेप्टर ले लिया हूँ। ये एक खराब एडेप्टर है लेकिन इसका अंदर का सर्किट बोर्ड अभी सही है, तो यहाँ पर मैं इसी सर्किट बोर्ड को यूज करूंगा। तो सबसे पहले ये जो एसी का वायर है इसे मैं काट कर यहाँ से निकाल लेता हूँ। अब इस सर्किट बोर्ड को यहाँ पर मैं फिट करूंगा, लेकिन उससे पहले इस फैन का वायर को हमें इस सर्किट बोर्ड के साथ सोल्डिंग कर देना है, जहां से 12 वोल्ट आउटपुट देता है ये। तो उस जगह पर मैं इस फैन का वायर को सोल्डिंग कर दिया हूँ। अब डबल साइड टेप लगाकर अच्छे से यहाँ पर मैं चिपका देता हूँ इसे। इसके बाद गाइज ये जो दोनों Heating element का मेन वायर है, यहाँ पर ये दोनों वायर में कोई भी नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होता है और इसमें से किसी भी एक वायर को लेना है आपको स्विच में लगा देना है। तो मैं ये वाला स्विच पे सोल्डिंग कर दे रहा हूँ। अब 12 वोल्ट सर्किट बोर्ड का जो एसी वायर है दोनों में से एक वायर को आपको दूसरे स्विच पे सोल्डिंग कर देना है और दूसरे वायर को Heating element के इस वाले वायर के साथ कनेक्ट कर देना है इस तरीके से। इसके बाद इस साइड का जो कवर है इसे हमें लगा देना होगा। तो ये पीवीसी सीट से कटिंग किया हूँ तो इसको मैं लगा दे रहा हूँ यहाँ पर। सुपर ग्लू से यहाँ पर आपको फटाफट से चिपका देना होगा बढ़िया से। और इसके बाद आपको लेना है एक एसी कॉर्ड और एसी कॉर्ड को हम यहाँ से अंदर डालेंगे तो इसके लिए यहाँ पर एक होल करना पड़ेगा। तो फटाफट से मैं यहाँ पर ड्रिल मशीन से होल कर दे रहा हूँ। ज्यादा बड़ा होल नहीं करना है, छोटा सा ही होल करना है आपको। तो यहाँ पर ये होल हो चुका है। अब इस वायर को होल में से डालना होगा, लेकिन उससे पहले मैं इस वायर पे एक रिंग डाल दिया हूँ प्लास्टिक का, ताकि ये वायर यहाँ पर अच्छे से मतलब फिक्स रहे और देखने में भी काफी अच्छा लगेगा। तो इसलिए मैं ये रिंग को यहाँ पर चिपका दे रहा हूँ सुपर ग्लू से। आपको अगर इसे नहीं लगाना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एसी पावर कॉर्ड का जो दोनों वायर है उसमें से
एक वायर को लेना है, आपको इस Heating element के इस वाले वायर के साथ कनेक्ट कर देना है और इसे बढ़िया से यहाँ पर सोल्डिंग कर देना है। और उसके बाद इस जॉइंट को कवर करने के लिए मैं यहाँ पर हीट सिंक लगा दे रहा हूँ। अच्छे से इस जॉइंट को आपको कवर कर देना होगा। और बाकी दूसरे वायर को आपको क्या करना है, स्विच के साथ कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं वायर को थोड़ा छील दे रहा हूँ और उसके बाद स्विच में मैं यहाँ पर डायरेक्ट सोल्डिंग कर दूंगा फटाफट से। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर कनेक्शन कर देना होगा। तो फाइनली गाइस इसका पूरा कनेक्शन हो चुका है, काफी आसान है। मैं एक एक चीज आपको दिखा दिया हूँ कैसे क्या करना है। अभी इसका पीछे वाला ढक्कन लगाना है, तो मैं यहाँ पर एक पीवीसी सीट से एक पीस कटिंग कर लिया हूँ और इसको यहाँ पर अच्छे से फिट करूंगा और उसके बाद सुपर ग्लू से इसे बढ़िया से यहाँ पर चिपका दूंगा। तो कुछ इसी तरीके से आपको भी इसका कवर जो है यहाँ पर फिक्स कर देना है। अब गाइस इस Heating element को कवर करना पड़ेगा, तो उसके लिए यहाँ पर मैं जाली यूज करूंगा। आप अगर इस जाली को नहीं लगाएंगे तो आपके घर के बच्चे जो है इसमें हाथ लगा सकते हैं और उसका हाथ जो है जल सकता है। अब इस जाली को मैं अपने हिसाब से यहाँ पर थोड़ा मेजरमेंट करके कटिंग कर ले रहा हूँ, तो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर कटिंग करके लगाना पड़ेगा। तो फटाफट से मैं इसको कटिंग कर लेता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं कटिंग हो चुका है। अब इसको मैं फिक्स करूंगा कुछ इस तरीके से। तो स्क्रू लगाकर फटाफट से यहाँ पर मैं टाइट कर देता हूँ इसको। तो इस तरीके से छोटा छोटा स्क्रू लगाकर इस जाली को मैं यहाँ पर फिक्स कर दूंगा। आपको ये जाली लोकल मार्केट पर आसानी से मिल जाएगा, हार्डवेयर शॉप पर ये सब जाली मिलता है, तो वहां से आप ले सकते हैं। तो कुछ इसी तरीके से स्क्रू ड्राइवर की मदद से अच्छे से स्क्रू को टाइट करके इस जाली को यहाँ पर आपको फिक्स कर देना है। अब गाइस इसको थोड़ा स्प्रे पेंट से इसका कलर थोड़ा चेंज करते हैं। तो यहाँ पर मैं ब्लैक कलर यूज कर रहा हूँ, आप चाहे तो कोई सा भी कलर यहाँ पर यूज कर सकते हैं या फिर आप कलर नहीं भी कर सकते हैं। वैसे भी ये काफी अच्छा लग रहा था पहले, तो कलर करने के बाद और भी अच्छा लग रहा है, देख सकते हैं आप। और एक बात गाइस, इसे पेंट करने से पहले आपको इस फैन को कवर करना होगा टेप से और उसके बाद जाली को भी कवर करना होगा। तो फाइनली इसका लुक आप देख सकते हैं, काफ़ी गजब का लग रहा है और एकदम प्रीमियम क्वालिटी का लग रहा है। लग रहा है मैं मार्केट से इसे खरीद कर लेकर आया हूँ। तो चलिए फटाफट इसको ऑन करके आपको दिखा देते हैं। तो इस जैक को मैं यहाँ पर स्विच बोर्ड पे लगा दिया हूँ, लेकिन ये ऑन नहीं हुआ है, तो इस स्विच से ऑन करना पड़ेगा इसे। तो फटाफट से इस स्विच को ऑन करते हैं। तो देख सकते हैं ये पूरा रेड हो चुका है तुरंत और हीट निकलना स्टार्ट हो चुका है। इंस्टेंट इसमें से हीट निकलता है, क्योंकि जैसे ही मैं स्विच को ऑन किया हूँ तुरंत इसका Heating element जो है पूरा रेड हो चुका है। अब इसका फैन भी देख सकते हैं घूम रहा है इस साइड से और दूसरे साइड का फैन भी काफी अच्छे से घूम रहा है और पूरा ऊपर से जो है गर्म हवा फेंक रहा है बाहर की तरफ। और गाइस इस जाली पर आपको शॉक वगैरह कुछ नहीं लगेगा, पर सेफ तरीके से ये Room heater काम कर रहा है। और यहाँ पर आपका बिजली भी बचेगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ 400 वाट का ये Room heater है, काफ़ी लाइट वेट है। आप आसानी से इस Room heater को अपने बेडरूम पर यूज़ कर सकते हैं या फिर इसके सामने बैठकर पढ़ाई भी कर सकते हैं। तो चलिए अभी इसका टेम्परेचर आपको मैं चेक कराता हूँ। तो यहाँ पर मैं डिजिटल टेम्परेचर मीटर ले लिया हूँ इसका टेम्परेचर चेक कराने के लिए। तो फटाफट मैं इसका सेंसर Heating element के पास लेके गया हूँ। तो देख सकते हैं इसका टेम्परेचर जो है धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हो चुका है। इस Room heater को आप आसानी से घर पर बनाकर इसे यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छा Room heater है। मार्केट पर जो Room heater मिलता है उसका वाट जो है काफ़ी ज़्यादा है
और यहाँ पर आप सिर्फ 400 वाट का Room Heater आप यूज़ कर सकते हो। तो इसका टेम्परेचर देख सकते हैं आप 30 डिग्री सेल्सियस पहुंच चुका है, तो मतलब काफ़ी अच्छा ये हीट निकाल रहा है। यहाँ पर इसका टेम्परेचर आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है। और गाइस इस Room Heater का जो फ्रंट साइड है यहाँ से भी इसका हीट निकल रहा है और बैक साइड से भी हीट निकल रहा है, मतलब चारों ओर गर्मी यहाँ पर निकाल रहा है। तो 36 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच चुका है और भी इसका टेम्परेचर जो है बढ़ रहा है धीरे धीरे। तो ये काफ़ी अच्छा Room Heater है। तो आपको गाइस ये Room Heater कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कर देना। चैनल पर आप पहली बार आए हो या फिर हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम आप देख रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लेना। तो यार गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।